हेलो फ्रेंड, आज हम शकरपारा बनाएँगे। तो इसके लिए मैंने एक बाउल में मैदा ले लिया है और मोयन के लिए थोड़ा सा रिफाइंड ले लिया है। तो एक बड़ी थाली लेंगे तो इसमें हम शकरपारा बनाने के लिए पहले इसका डोब तैयार करेंगे। तो मैंने मैदा ले लिया है तो एक बाउल ले लिया और आधा बाउल और ले लिया है। तो ये करीब 300 ग्राम मैदा है और इसमें अब हम मोयन डालेंगे। तो मोयन के लिए मैंने 50 ग्राम करीब रिफाइंड डालेंगे। तो मैंने एक बाउल में रिफाइंड ले लिया है तो 50 ग्राम करीब मैंने डाल दिया है और अच्छे से मिक्स करेंगे और लड्डू जैसा बनाएँगे, बन जाएगा लड्डू जैसा। तो समझ लीजिए मोयन ठीक है और नहीं तो थोड़ा सा और डाल देंगे। तो हम पहले जितना मोयन डाला है अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर हाथ में लड्डू जैसा बना के देखेंगे। ये देखिए लड्डू बन गया है तो इसका मतलब मोयन ठीक है। अब हम नहीं डालेंगे और बस हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका डो तैयार कर लेंगे। और इकट्ठा पानी नहीं डालेंगे, नहीं तो ये गीला हो जाएगा। तो हम हाथ में थोड़ा थोड़ा पानी लेके डालेंगे क्योंकि मोयन भी डाला है तो ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और फ्रेंड, ये शकरपारा बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत ही टेस्टी बनता है और बहुत ही जल्दी तैयार हो जाता है। और मोयन अच्छे से डालेंगे तो उतने ही अच्छे, उतना ही मुलायम बनेगा, सॉफ्ट रहेगा, तो इसको बड़े बुज़ुर्गों को भी बहुत पसंद आएगा। तो ये देखिए हमारा डो तैयार हो गया है। और इसको अब हम एक हल्का सा गीले कपड़े से ढक के रख देंगे दस मिनट लिए और दस मिनट बाद फिर हम शकरपारा बनाएँगे। तो दस मिनट हो गया है फ्रेंड, तो इसको हाथ से पहले एक बार और अच्छे से मसल लेंगे ताकि अच्छे से और सॉफ्ट हो जाए। और अब इसकी छोटी छोटी लोई तोड़ लेंगे और फिर हम इसको बेलेंगे। तो इसमें हम पांच लोई बना लेंगे। थोड़ा सा और बच गया है तो हम सब में लगा देंगे। तो एक जैसे एक बराबर जैसे लोई बना ली मैंने और इसको अब हम रोटी की तरह बड़ा सा बेलेंगे। ये देखिए मैंने इतना बड़ा बेल लिया है और अब इसको हम चाकू से मठरी की तरह काटेंगे। तो पहले हम पहले सीधी सीधी पट्टी काट रहे हैं और एक साइज़ की काटेंगे ताकि एक जैसी बने। हम ट्रायंगल शेप में काटेंगे तो इसके लिए मैंने पहले सीधी पट्टी काट ली है और अब हम तिरछी पट्टी काटेंगे। तो, तो ये देखिए मैंने एक लोई के शक्करपारे काट लिए हैं। तो एक लोई में इतने शक्करपारे बने हैं। मैंने इसको प्लेट में रख लिया है और हम दूसरी लोई ली है, उसको भी हमने उतना ही बड़ा रोटी की तरह बेल लिया और इसको भी हम ट्रायंगल शेप में काट लिए हैं। तो इसी तरह हम सारे शक्करपारे की मठरी को काट लेंगे। तो इसको हम मीठी मठरी भी कहते हैं। और ये देखिए फ्रेंड, मैंने सारी मठरी को काट लिया है। अब इसको हम फ्राई करेंगे। तो मैंने गैस पे कढ़ाई रख दी है, उसमें मैंने रिफाइंड तेल डाल दिया है और तेल गर्म भी हो गया है। अब इसमें हम कटी हुई मठरी को डाल के फ्राई करेंगे। हल, हल्का गोल्डन ब्राउन कलर होने तक फ्राई करेंगे। तो अभी ये जैसे दिख रही है चिपक गई है, जैसे चिपकी नहीं है, अभी फ्राई होगी तो सारी मठरियाँ अलग अलग हो जाएंगी।
तो इसको हम कलछे से चलाते हुए गोल्डन ब्राउन कलर होने तक फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए इसका कितना अच्छा कलर आया है और ये हल्के ब्राउन कलर की हो गई है। इसको अब हम निकाल ले रहे हैं प्लेट में। तो इसी तरह हम सारी मटरी को फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने सारी मटरी को फ्राई कर लिया है और कितना अच्छा कलर आया है। इसको हम मीठी मटरी बनाने के लिए हम चीनी की चाशनी बनाएँगे। तो हम इसमें दो तार की चाशनी बनाएँगे। तो मैंने एक बाउल चीनी डाल दिया है और एक बाउल और चीनी ले लिया है। तो ये पूरी चीनी 500 ग्राम चीनी है और चीनी की चाशनी बनाने के लिए हम इसमें चार पाँच चम्मच पानी डाल देंगे ताकि चीनी अच्छे से घुल सके। तो हम इसको चलाते हुए इसकी चाशनी बनाएँगे और जब तक ये उबलती नहीं है, हम चलाते हुए इसको फुल फ्लेम पे चीनी को पिघलाएँगे ताकि अच्छे से जल्दी से पिघल जाए और हम लगातार इसको कलछुल से चलाते रहेंगे, नहीं तो ये जल भी जाएगी। और ये देखिए चीनी घुल गई है और इसको हम चलाते रहेंगे और तब तक हमें पकाना है जब तक इसमें दो तार की चाशनी ना बन जाए। तो ये अच्छे से उबलने भी लगा है और हम चेक करेंगे कि हमारी दो तार की चाशनी बन गई कि नहीं। तो मैंने एक कटोरी में पानी ले लिया है और उसमें थोड़ा सा चीनी का सीरा डालेंगे। तो ये देखिए चीनी का सीरा जम गया डालते ही, तो इसका मतलब ये हमारी चाशनी बन के तैयार है। तो अब हम गैस स्लो कर देंगे और इसमें हम फ्राई की हुई मठरी डाल देंगे। तो मठरी को हम सावधानी से डालेंगे और सारी मठरी को चीनी के सीरे में डाल के और अच्छे से मिक्स करते हुए चलाते रहेंगे तब तक एकदम सूख नहीं जाती है। तो ये दो मिनट लगेगा सारी मठरी चीनी सोख लेगी और हमारी ये मीठी मठरी बनके तैयार हो जाएगी फ्रेंड। तो इसको लेकिन हम चलाते रहेंगे और गैस एकदम स्लो कर देंगे। और ये देखिए हमारी मठरी बन के तैयार मीठी मठरी, इसको शकरपारा जिसको कहते हैं हम लोग। और बस अभी ठंडा हो जाएगा तो हम इसको डब्बे में भर के रख देंगे, लेकिन जब तक हल्का सा गर्म है हम इसको चलाते रहेंगे ताकि मीठी मठरी हमारी जमे नहीं और अलग अलग रहे, तो इसलिए हम इसको चलाते रहेंगे, नहीं तो ऐसे रख देंगे ठंड गर्म में ही तो जम जाएगी, फिर अच्छी नहीं लगेगी, फिर अलग करेंगे तो मटरी टूट भी जाएगी। जब तक हल्का सा ठंडा नहीं हो जाता है हम इसको कंटिन्यू चलाते रहेंगे। और सारी मठरी ने चीनी को सोख लिया है और इसीलिए हम इसको शकरपारा कहते हैं, क्योंकि ये चीनी में इसको हम डीप करते हैं तो इसीलिए हम शकरपारा कहते हैं। कुछ लोग इसे मीठी मठरी भी कहते हैं। फ्रेंड, ये बहुत टेस्टी लगती है, खासकर बच्चों को ये बहुत पसंद आती है। तो आप लोग भी इसी तरह बनाइए। और मेरी सारी बहनें अधिकतर बनाती होंगी, मैंने कोई ख़ास नया नहीं बताया है, लेकिन मैंने उन छोटी बहनों के लिए या नए सीखने वाली लड़कियों के लिए बताया है जो भी नया नया खाना बनाना सीख रही हैं, कुछ नया मीठा बनाना हो तो इस तरह बना के घर में बड़े बुज़ुर्गों को बना के खिलाएँगी तो उनको बहुत अच्छा लगेगा। तो ये देखिए फ्रेंड, मठरी चलाते हुए सारी मठरी सूख गई है और सारी मठरी अलग अलग है। अब बस ये ठंडी हो गई है, अब इसको हम डब्बे में भर देंगे और ये कितनी सॉफ्ट बनी हुई है तो बहुत ही टेस्टी लगती है। तो आप लोग एक बार इस तरह ज़रूर बनाएँ और मुझे कमेंट्स में बताएँ कि आप लोगों को ये हमारा मठरी बनाने का तरीका कैसा लगा। पसंद आया तो मेरे इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट्स करें, साथ में शेयर करें। Thank you.